23 जुलाई को जम्मू कश्मीर के लिए लोगसभा में पेश किया गया 1.8 लाग करोड रुपे का बजट ना केवल 2047 तक विक्सित जम्मू कश्मीर की नीव को मजबूत करने वाला है बलकि इसमें युवाओं, गरीबों, महलाओं और किसानों के सशक्तिकरण पर विशेश ध्यान दिया गया है इस बजट में जम्मू कश्मीर के बेटियों को मोधी सरकार ने एक नई सोगात दी है बीपील परिवार की छात्राओं को बहतर शिक्षा मिल सके इसके लिए केंद्र सरकार जम्मू कश्मीर में अनमोल बेटी युजना शुरू करने जा रही है इस युजना के तहट बीपील परिवार की छात्राओं को पढ़ाई के लिए सालाना 5000 रुपे के छात्र पृत्ति प्रतान की जाए इस युजना का उदेश्य प्रिदेश में छात्राओं की शिक्षा का समर्थन करना और उन्हें अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए प्रोजसाहित करना है ताकि वो सर्शक्त हो सके केंद्र सरकार का ये प्रयास है कि जंभू कश्मीर के सभी लोगों को बहतर शिक्षा और स्वास्त सेवाएं में सके और वो 2047 तक विक्से जंभू कश्मीर के लक्षी को हासिल करने में बराबर के भागितारी निभा सके